नमस्ते दोस्तों, Life Simplified Hindi में आपका स्वागत है और मैं हूँ अभिशेग तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे किताब की जिसने मेरे जीवन पे और कई अन्य लोगों के जीवन पे बहुत प्रभाव डाला है और प्रभाव भी ऐसा डाला है जिसकी वज़े से जीवन की दिशा भी कुछ हद तक बदल गई है वो किताब है Autobiography of a Yogi एक योगी की आत्मकथा तो ये आत्मकथा है परमहन्स योगानंद की परमहन्स योगानंद भारत के एक ऐसे योगी जो महा अवतार बाबाजी के वंग्शावली में आते हैं इस किताब में योगानंद की पूरी कहानी उन्होंने खुद लिखी है और अपने जीवन की सारी घटना क्रमों को उन्होंने इस किताब में व्यक्त किया है नकेवल उनके जीवन के सारे घटना क्रमों को उन्होंने यहां पे लिखा है उन्होंने भारत के बहुत सारे ऐसे योगियों के बारे में भी लिखा है जिनके बारे में जब आप पढ़ेंगे तो ऐसा प्रतीत होगा जैसे कि ये तो संभव ही नहीं है इस किताब में उन घटनाओं का उलेख है जिने जब आप पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ऐसी घटनाएं कैसे हो सकती हैं इस भौतिक जगत में मेरे कहने का तात्पर ये है कि हम जिस भौतिक जगत में रहते हैं वहाँ पे आध्यात्मिक घटनाओं का जो विवरण इस किताब में दिया गया है वैसी घटनाएं या वैसे चमतकार हमें प्रत्यक्ष देखने को नहीं मिलते हैं और ऐसा कुछ अगर होता भी है किसी कारणवश तो हम उसे मात्र एक संजोग माल लेते हैं लेकिन जब आप अपनी जागरुकता को बढ़ा पाएंगे और आध्यात्म के मार्ग पे अग्रसर हो पाएंगे तो आपको यह मैसूस होगा कि हाँ ऐसी घटनाएं सच में हो सकती हैं और ऐसा संभव है क्योंकि फिर आप उस आयाम को देख पाएंगे आध्यात्मिक्ता की जो हम इस भौतिक जगत में नहीं देख सकते हैं एक साधारण व्यक्ति अपनी इन साधारण आखों से उन असाधारण घटनाओं को न मैसूस कर सकता है और नहीं देख सकता है इसके लिए हमें जागरुक रहना पड़ेगा हमें आध्यात्मिक्ता को स्पष्ट रूप से समझना पड़ेगा और हमें ये भी समझना पड़ेगा की आध्यात्मिक नियम काम कैसे करते हैं एक योगी का जीवन कैसा होता है और कैसे एक व्यक्ती एक साधारन व्यक्ती से असाधारन व्यक्ती बन जाता है तो मैं चाहता हूँ कि जो भी व्यक्ति अपने आध्यात्मिक मार्ग पे अग्रसर है या स्चुरुवात भी करना चाहता है, तो वह इस किताब को जरूर उठाए और एक बार जरूर पढ़े, क्योंकि अगर आपने इस किताब को पढ़ा, तो आपका द्रिष्टी कोण आध्यात्मिक के लिए पूरी तरह से बदल जाएगा और आपको एक नए आयाम के बारे में भी पता चलेगा, तो मैं अपने सारे दर्शकों से या निवेदन करूँगा कि आप ये किताब जरूर पढ़ें, दोस्तों मेरे पास जो कॉपी है इस किताब की वो अंग्रेजी में है, आप चाहे तो इस किताब को हिंदी में भी खरीद सकते हैं, और हिंदी में भी इसकी कॉपी जुपलब्ध है, अगर आप ये किताब पढ़ने के लिए एक चुक है, तो आप जरूर जाएं और हिंदी में इसे खरीदें और पढ़ें, मैं इसकी लिंक डेस्क्रिप्शन में डाल दूँगा हिंदी कॉपी की, दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आये, तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ जरूर शेयर करें, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्ते.